तस्रीकाल मैं अम्रित कोचर अजटवार नू पिंडी चने बनाना दिखा रहे हैं पिंडी चने वास्ते काबली चने लेने हैं उन्होंनू रात नू पानी चे सोग कर देने अगले दिन स्वेरे उन्होंनू बॉयल कर लाना है इस तरह एदे विच दाल चीनी वड़ी लाइची थोड़ी जी लॉंग पाके इना नू प्रेशर करके जत्ता के नरम ना हो जाने जदो ए त्यार है फिर असी एदा सुखा मसाला बुनना है जिड़ा एनू डाक कलर देवेगा ओदे वास्ते असी अनारदाना करीब पंजा ग्राम अनारदाना थोड़ी जिया कालिया मिर्चा अजवैन ते करीब वी ग्राम जीरा ते अजवैन एक चमच एनू असी चंगी तर नाल पुन लेना है ज़त्तक ए कलर ना देदेना काला हो जाएगा हलका जया ए सदे डिश नू खश्बू भी देगा ते कलर भी देगा अनारदाना था टेस बड़ा अच्छा खटा मिठा होंदे ए चनिया नू भी थोड़ा खटा मिठा करारा बनादे थोड़ा जब राउन डाकर साइट ते हो जाए पर बर्न नहीं हो ना ड्राइ ग्राइंडर चे ग्राइंड कर लांगे बस ए हून होन वाला है एस मसाले चे खश्बू आनी शुरू हो जान दिया ए हो गया हून एन्नो असी थल्ले उतार दियांगे थंडा हून वस्ते फिर एन्नों बाच पीसांगे हून सानू एक बड़ा बत्त चेहिगा है बर्मणशाइ ब्सक्पर चेहिए सुम campaign हो झार के बड़ा है को आएक बड़ा डिन में बाती के मैं बड़ास कर दिया नहां डिट है इन में दा OUT Elementeा ला स्वक्राइंगे हुआ कर यद रशाएं आः चुम पर भीडिर स्थानल एक करोल all the various flavors are coming out the ginger is giving its flavor, Green chili giving its flavor the dry measured Master Marsalımल कि आभे लूवतिर वीडि़ से मत्रो्बी और दोरे they are little different from the normal channels we make for our home जिन्हों पजाबी चे रसमे साज या कहने है, ओ एदा टेक्च्छर है, हुन एदेच मैं ए उबलिवे चने, जेडे दाल चिनी और लॉंग ते वड़ी लाइचिनल असी बॉइल किता हुया है, असी उपा देने है, तुसी थोड़ा पहला नमक भी पा सकते हो, यह बाकी टेस्ट करके बाकी थोड़ा हो जाईदा जिना हो पालो, हल्का जाए नमक भी पावंगे, हाफ टीस्पून, असी थोड़ा सेमते करके, मसाले रोस्ट कीते सी, ओना असी पीस लेना है, इस इस अ ड्री ग्राइडर, बसिकली इस सब्सक्स तो ड्राइड ग्राइड ग of मसाला, आ सूट रोस्ट कारी लालडा ग्राइड जा तो एक भी तो समझ सेन जा तो ऑЬ यह एक जान तो यह भी तो एक सालोंने निन भी हैं and the spice mix so now we've got to get this pan down from the heat and we have to heat up some oil the oil has to be piping hot because that is good to be poured over the masalas you can get that sizzling sound and then put it back on the gas stove now we'll mix all the spices in then add a little water so that the masalas can mingle we'll add a tablespoon of Imli paste and a teaspoon of sugar just to cut the the tartness of the Imli and the anardana the color is changing from a light to a darker brown this is because of the ground spices it's is done now I'm going to turn it into a serving bowl now I'm going to garnish it with onions some nimbu wedges sliced tomatoes green chillies you love finally I'm going to put some coriander leaves so here are our way when the chenna is ready to be served different different I'll see you next time and झाल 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 झाल